Hello friends, welcome to my channel. Friends, अगर आपके प्रेगनेंसी का भी आठवां महीना लग गया है तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आठवां महीना लगते ही आपके बॉडी में कौन-कौन से ऐसे लक्षण नज़र आते हैं जिससे कि आप ये पता लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में पलने वाला शिशु एक लड़का है। काफ़ी हद तक ये सही साबित होने वाले लक्षण हैं। पुराने ज़माने से बुजुर्ग महिलाओं के द्वारा बताए गए ये लक्षण हैं और जिन महिलाओं ने Baby boy को जन्म दिया है उनका भी ये मानना है कि ये काफ़ी हद तक सटीक साबित होते हैं। तो कौन-कौन से वो लक्षण हैं जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर ज़रूर दबा दे ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो सबसे पहले माना जाता है कि अगर आपने Baby boy कंसीव किया होता है तो आपके दाएं स्तन में बहुत ज़्यादा आपको खिंचाव महसूस होता है और टाइटनेस सा महसूस होता है। दायां स्तन अगर आपको बड़ा नज़र आ रहा है बाएं स्तन के मुकाबले तो ऐसा माना जाता है कि आपके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर गर्भावस्था के दौरान आपको बाएं करवट होकर के सोना ज़्यादा कंफर्टेबल फील होता है, आप ज़्यादातर बाएं करवट सोती हैं तो ऐसे में आपके गर्भ में एक लड़का हो सकता है। प्रेगनेंसी के दौरान वैसे भी डॉक्टर्स का भी यही कहना है कि गर्भवती महिलाओं को ज़्यादातर बाएं करवट ही होकर के सोना चाहिए। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर गर्भवती महिला को बच्चे की जो हलचल है वो पेट के दाहिने हिस्से में ज़्यादातर महसूस होती है तो ये भी गर्भ में लड़का होने के ही सिम्टम माने जाते हैं। प्रेगनेंसी के आठवें महीने में अगर गर्भवती महिला को उनका पेट जो है वो एकदम नीचे की तरफ लटका हुआ नजर आने लगता है, यानी कि पेट का जो उभार है वो नीचे की तरफ है, तो ऐसा माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का रहा है। वहीं अगर सातवें आठवें महीने से आपके यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क येलो कलर का हो गया है और गाढ़ा आ रहा है तो ये भी गर्भ में लड़का होने की मौजूदगी को दर्शाता है। नेक्स्ट सिम्टम के बारे में बात करें तो अगर गर्भवती महिला के पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन की समस्या देखने को मिलती है, पूरे प्रेगनेंसी में सूजन की समस्या रहती है, तो ऐसा माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। अगले सिम्टम के बारे में बात करें तो गर्भवती महिला के पूरे बॉडी पर अनचाहे बालों में बहुत ज़्यादा अगर वृद्धि होते हुए नजर आता है, यानी कि उनके पैरों के बाल बहुत ज़्यादा बढ़ते हैं, चेहरे पर बहुत ज़्यादा रोए नजर आते हैं, अपर लिप्स पर बहुत ज़्यादा रोए नजर आ रहे हैं, तो ये भी गर्भ में लड़का होने के सिम्टम होते हैं। वहीं अगर गर्भवती महिला के जो बाल हैं बहुत ज़्यादा शाइनी हो गए हैं, चमकदार हो गए हैं, टूटते कम है, स्ट्रांग होने लग गए हैं, तो ऐसा माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का है, जबकि लड़की होने के टाइम पर गर्भवती महिला के बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। नेक्स्ट है कि अगर गर्भवती महिला के निपल्स का कलर बहुत ज़्यादा डार्क ब्लैक कलर का होता जा रहा है, प्रेगनेंसी जैसे जैसे आगे बढ़ रही है तो आपके निपल्स का कलर बहुत ज़्यादा डार्क होता चला जा रहा है, तो ये गर्भ में लड़का होने के सिम्टम होते हैं। अगले सिम्टम के बारे में बात करें तो अगर गर्भवती महिला के कमर में और पैरों में दर्द की समस्या रहती है, सोते वक्त उनके पैरों में बग्घा लगता है, ऐठन होती है, झंझनाहट होती है पैरों में, तो ऐसा माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट है कि प्रेगनेंसी के सातवें aathven mahine से गर्भवती महिला के पेट के निचले हिस्से में उनको दर्द की समस्या होती है, हल्का फुल्का दर्द बना रहता है, साथ ही उनके प्राइवेट पार्ट में भी दर्द की समस्या बनी रहती है और बहुत ज़्यादा उनको वाइट डिस्चार्ज की समस्या हो रही है, तो ये garbh me ladka hone ke ही सिम्टम माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ symptoms जिससे कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में पलने वाला शिशु एक लड़का है, लेकिन इनका कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है, ये बस सुनी सुनाई बातें हैं, तो इसे हंड्रेड परसेंट श्योर बिल्कुल भी ना माने। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखें। बाय।